इसराइल लेबनान और इरान के बीच तनाफ गहराता जा रहा है। जो बाइडन ने कहा कि वो इसराइल का साथ दे रहे। लेकिन अगर इसराइल इरान के नुक्लियर साइट्स पर हमला करता है तो अमेरिका इसमें उसका साथ नहीं देगा। बाइडन के बाइडन के बाइडन के बाइड है। यचिन के भाइड मैं इसकी बाइडन के बाइडन के बुक्लियर साइडन के लाहा इव्चा मैं बाइडन के लाह उट्ट फमliftingr से उत्त इंति कर अऽैडन के इस दोड़ है। इस बीच आयर जीसी के डिप्टी चीफ बिगेडियर जनरल अलीफ दावी ने इसराइल को कड़ी चिताब निदी है उन्होंने कहा इसराइल की और से कोई गलत कदम उसके अस्तितों को ख़त्रे में डाल सकता है इरान इसराइल के सभी उर्जा शुरोतों को निशाना बनाएगा जिसमें बिजली स्टेशन, रिफाइनरीज और गैस जैसे सेक्टर शामिल है इरान में इन सभी लक्षों पर एक साथ हमला करने की शमता है वहीं इरान आर्मी कमांडर इन चीफ ने भी इसराइल को धमकी दी है मेजर जनरल अब्दोलर रहीम मौसवी ने कहा इसराइल को किसी भी लापरवाही कारवाई के लिए कमभीर और विनाशकारी प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ेगा हमने पहले भी सयम और धैर का परिचे दिया है इरान उचित समय पर सटीक और विनाशकारी हमला करने के लिए तैयार है वहीं अमेरिकी राश्रुपती ने कहा कि वह इरान तेल फैसिलिटी पर संभावित इसराइली हमलों को लेकर चर्चा कर रहे है बाइडन के इस बयान के बाद इरान ने सीधे अमेरिका को धमकी देते हुए का अगर इसराइल और अमेरिका इरान की तेल रिफाइनरियों को निशाना बनाते है तो इरान, सौधी अरब, अजरवेजान, कुवेट, युएई और बहरीन समेथ पूरे इलाके में रिफाइनरियों और तेल शेत्रों में आग लगा देगा इससे अमेरिका और इसके सहयोगियों को तेल को लेकर हाहाकार मत जाएगा इरानी धमकी के बाद अब बाइडन के सुर्फ बदले-बदले से नजर आए अब अमेरिकी राश्रपती जो बाइडन नहीं चाहते कि इसराइल इरान के तेल उत्पात सेयंत्रों को निशाना बनाए उन्होंने कहा कि इसराइल ने अब तक ये तैय नहीं किया है कि वे किस तरह से हमला करने जा रहे है इस पर चर्चा चल रही है जो बाइडन ने कहा कि मुझे लगता है कि अगर मैं उनकी जगए होता तो ओयल सेक्टर पर हमला करने के अलावा अन्य विकल्पों के बारे में सोचता ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि मिडिलीस्ट मिजारी तनाव के बीच अमेरिका एक दिवार बन कर ढाल का काम कर रहा है नहीं तो ये युद्ध कब विक्राल रूप ले सकता है ये कोई सोच भी नहीं सकता बता दे कि इरान दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा तेल उतपादक है जो अपने उतपादन का लगबग आदा हिस्सा विदेशों में निर्यात करता है खेर अब इस बढ़ते तनाव के बीच देखने वाली बात ये होगी कि क्या इसराइल अमेरिका की बात मानता है या फिर अमेरिका के खिलाफ जाकर इरान के तेल भंडार पर हमला कर युद्ध को और भेंकर बनाते हुए नए युद्ध के लिए ललकारता है